तो स्टार्ट करते हैं Nifty and Magnifty Analysis कल के सेशन के लिए and we'll discuss the stocks as well. So मैंना आपको Nifty में बताया था कि view थोड़ा bullish है, 10,300 अगर cross करता है तो 10,500 तक के possible targets हैं, यह मैंना आपको बताया था last video में. Magnifty में में मेरा view bullish है और 22,000 तक के targets हैं, यह मैंना आपको last video में बताया था. अब discuss करते हैं कल के session में क्या possibilities हैं, आज अगर आप देखो Nifty का chart, so last के आदे गंटे में एक strong sell-off हमें देखने को मिला, आप देख सकते हो, and 10,370 से directly 10,295 के असपास close हुआ है, so high से almost 100 point fall हुआ है, थोड़ा बहुत profit booking हमें देखने को मिला है, सब थोड़ा यहां से view cautious हो जाएगा, अगर 10,350 वापस cross करता है, तो view bullish रहेगा, अगर 10,240, 10,250 का level break करता है, तो एक वापस हमें reverse trend हमें देखने को मिला सकता है, downward momentum हमें देखने को मिला सकता है, तो कल का session थोड़ा important होगा, कौनसे तरफ further direction हो, कल के session में closing basis पे decide होगा, नीचे के तरफ 10,250 important level है, उपर के तरफ 10,350 important level है, तो अभी फिलाल view sideways है nifty में, bank nifty in fact मुझे थोड़ा ज्यादा weak लग रहा है, क्योंकि bank nifty अगर आप देखे 22,000 से 22,200 high बना के एक strong downfall में देखने को मिला है, और bank nifty अगर आप देखे 21,500, यह important level रहेगा, अगर 21,500 के नीचे जाते हैं, तो view थोड़ा बहुत bearish हो जाएगा, neutral to bearish, तो अभी फिलाल view sideways है, 22,000 के उपर जाएगा तो bullish होगा, 21,500 के नीचे जाएगा तो bearish होगा, अभी exactly range के बीच में है, इसलिए मैं आपको clear view नहीं दे रहा हूँ, थोड़ा सा मैं आपको conditional view दे रहा हूँ, अब discuss कर दें stocks, मैंने आपको last video में grassing by just 604 के उपर, 69,17 close हुआ है बट 628 तक जाके आया, अगर आपने grassing में trade किया और profit कमाया है, तो आपको comment box में comment करके बताना है, के yes, you have traded grassing and you made profit, HDFC life मैं आपको दिया था 524 के आसपास buy, यह almost cost to cost price था, इसमें को थोड़ा बत minimum loss था इसमें, और NIT debt जो sell दिया था वो trigger नहीं हुआ है, so last video में अगर आप इसमें अच्छा profit आया, and HDFC almost cost to cost price है, थोड़ा सा minimum loss है, अब discuss करते है, stocks कल के session के लिए, सबसे पहला stock होगा TCS, TCS अगर आप देखो, यह Bollinger band है, और band का जो mean average है, 20 day moving average, उसी के नीचे close हुआ है, almost, मुझे लगता है, इसमें downfall में देखने को में चकता है, और इसमें 2000 तक क के लिए, हम लोग इसमें trade कर सकते है, जो कि इंट्राइटर ट्रेडर के लिए enough होता है, कौनसे level पर shortcut है, मैं आपको टेलग्राम चैनल में बता दूगा, टेलग्राम चैनल के लिंक में दिस्क्रिप्शिन बॉक्स में दिया हुआ है, नेक्स टॉक होगा, रामको सिमेंट, रामको सिमेंट भी अगर आप देखे, 650, 660 एक cross नहीं कर पा रहा है, बहुत strong hurdle है, और आप देख सकते हो, almost double top kind of formation है, 650 पे, तो मुझे लगता है, यहां से एक downfall में देखने को मिल सकता है, तो रामको सिमेंट काफी अच्छा shortcut rate रहेगा कल के session के लिए, कौन से level पे shortcut है, मैं आपको टेल्ग्राम चैनल में बता दूगा, and last talk होगा, बजाज finance, बजाज finance मुझे यहां से काफी अच्छा लग रहा है, and possible targets इसमें 3000 तक के आते हैं, तो यह positional buy भी रहेगा, और intraday buy भी रहेगा, 3000 तके targets के लिए, बजाज finance काफी अच्छा long candidate लग रहा है, कल के session के लिए तो यह stocks के आपको ध्यान देना है, कल के session में, Nifty and Magnifty में थोड़ा view sideways है, अगर आपको video analysis अच्छा लगा, तो video को like and share ज़रूर करना, thanks a lot for watching the video, see you in the next video